Hello everyone, good afternoon. So आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो मार्केट का चॉपीनेस है वो अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है, ओके। और ओवरनाइट आपने देखा कि कितना ये गैप डाउन हुआ, तो लोग पैसा बना रहे हैं पोजिशनल में या, but it's, it's really unexpected. और अगर मैं जैसे मंडे है, ये मंडे 17 अगस्त को मंडे था, ठीक है, तब से मार्केट की चॉपीनेस स्टार्ट हुई है, जब से ये बहुत बड़ा फॉल आया। तो उसके पहले मार्केट में बिल्कुल ऐसे बड़ी बड़ी कैंडल आ रही थी, ठीक है, बट ये जो एक मार्केट का जो मूवमेंट का लॉजिक था वो अभी थोड़ा सा शिफ्ट हो गया है। फॉर एग्जांपल अगर इसके पहले के मार्केट आपको मैं दिखाऊं तो इसमें देखिए स्मूथली काम कर रहा है, मतलब ये यहाँ मतलब ई एम ए देखिए यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। ये सारे लॉजिक है, जैसे मैं ई एम ए टूट गया तो फिर ये रेसिस्टेंस का काम कर, मतलब एटलीस्ट कर रहा है। और अगर ये ब्रेक हो रहा है यहाँ पे तो देखिए स्मूथली ब्रेक हो रहा है कि मतलब अगर आप फंस भी गए तो एस एल भी आपका लग गया, बहुत बड़ा नहीं होगा, ठीक है। मान लीजिए आपने यहाँ शॉर्ट किया और यहाँ पे ई एम ए ट्रेडर की एग्जांपल की बात कर रहे हैं हम, तो बहुत बड़ा नहीं लगा, ठीक है। बट इस केसेस में क्या हो रहा है कि यहाँ बाई किया तो देखिए इतनी बड़ी बड़ी कैंडल दी, ये बहुत ही बड़ा नुकसान करा सकती है, ठीक है। पहले का मार्केट आप देख लीजिए एकदम स्मूथ था, काफ़ी स्मूथ था, इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं थी कि हर रोज़ मतलब 100 पॉइंट एक यहाँ पे एक कैंडल आ गई, यहाँ एक कैंडल आ गई, और हर रोज़ मतलब इस टाइप से इतना ज़्यादा नॉइस नहीं था। ये भी जैसे स्मूथली चढ़ रहा है तो चढ़ रहा है, फॉलो कर रहा है प्रोसेस को, ठीक है। एकदम से अचानक से देखिए यहाँ से जैसे धड़ाम से नहीं गिरा, ठीक है, बट यहाँ पे आप देख रहे हो कि धीरे धीरे स्लोली रेसिस्टेंस को आ, आ, ये रेसिस्टेंस लेते हुए आराम से गिर रहा है। <clears throat> मतलब ये मौका दे रहा है मार्केट आपको इस टाइप का। बट अभी का जो 17 अगस्त के बाद से जो मार्केट चल रहा है वो आपको मौका नहीं दे रहा है कि यहाँ से मान लीजिए ये देखिए मौका दे रहा है आपको बहुत सारे एंट्री के, अगर आप <clears throat> ध्यान से देखोगे तो समझ जाओगे, ठीक है। और इन, इन, इन दिनों तो देखिए कोई बड़ी कैंडल है ही नहीं, मतलब ये एक कैंडल है जो कि लॉजिकली हम लोग को सस्टेन करके रखा था मार्केट में। बट अभी क्या है कि ये जो 17 तारीख से ये मार्केट जो चल रहा है और ये जो चॉपीनेस काफ़ी आ गई, मतलब देखिए एकदम से, और उसके बाद जो मार्केट ना तो एंट्री के पॉइंट दे रहा है, क्योंकि देखिए मार्केट यहाँ पे चिपक के बैठा है, यहाँ आप देख सकते हो इस रेंज में, ठीक है। तो इतना ज़्यादा टाइम में ये साइकोलॉजिकली प्रॉब्लम डाल सकता है कि जैसे कि आप इतना टाइम से वेट कर रहे हो, आपका कोई एंट्री एग्जिट नहीं मिल रहा है, या फिर आप सोच रहे हो ब्रेकआउट हो या ना हो, इस ब्रेकआउट हो गया तो आपको एक डर रहता है कि क्या कहीं से यहाँ से फिर से रिवर्स ना हो जाए, ये सारी चीज़ें। बट इधर आप देखोगे <clears throat> ये अठारह उन्नीस तारीख को तो इधर भी आप देखोगे तो आपको एग्जैक्टली वो चीज़ दिखेगा कि मार्केट एक रेंज में ही है। और रेंज में आप सोच रहे हो कि मान लीजिए ये ऐसे रेंज बना लिया, आपने सोचा ये सपोर्ट है, आपने दोबारा बाई किया तो मतलब एसएल खा सकता है, ठीक है। इधर से बाई किया, ब्रेक की ब्रेकआउट हो गया तो फिर से एसएल जा सकता है तो मतलब it's like not a normal thing, ठीक है। तो इधर भी आप देख रहे हो तो अगर ये थोड़ा सा अगर ध्यान से आपको दिखाऊँ मार्केट को आज का, तो पहली बात मेरे जो मैजिक लेवल्स हैं जो कि मैं मैजिकल की तरह उसको टेलीग्राम में पोस्ट करता था, वो मैं इसलिए नहीं पोस्ट कर रहा हूँ क्योंकि वो मेरे लेवल आ ही नहीं रहे हैं, वहाँ पे प्राइस ही नहीं आ रहा है तो क्या कर सकते हैं। ओके, प्राइस नहीं आ रहा है क्योंकि प्राइस कहीं दूर है और उस लेवल पे जब तक प्राइस नहीं आता है तब तक ये मार्केट चौपी रहेगा, चाहे वो आज आए चाहे वो दस दस दिन बाद आए, जब तक नहीं आता है तब तक मार्केट चौपी रहेगा और रहेगा ही, ये ग्लोबल रूल है। तो इस पर या तो आप ट्रेड ही मत करो या फिर बहुत ही ज़्यादा रिस्क है। जैसे आज मेरा एस एल हिट हो गया forty six hundred rupees approximately loss, जो कि एक ट्रेड में ही कवर हो जाएगा। बट द प्रॉब्लम इज़ कि मैं मैं मेरा लॉस आज कहाँ हुआ मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको। ये वाली जो लाइन देख रहे हो, इधर मैंने बाई किया था, ऑलमोस्ट थोड़ा सा प्रॉफिट भी दिया था, बट अनफॉर्चुनेटली ये जो कैंडल आई ये एसएल हिट कर गई। ओके, उसके बाद जो ये देखिए नब्बे पॉइंट, अगर ये मतलब पूरा ऐसे तो मतलब ये चार का लॉस था, यहाँ पे हो जाता आपका पच्चीस तीस हज़ार तक का लॉस जा सकता था अगर, क्योंकि आज एक्सपायरी भी है तो प्रीमियम काफ़ी वोलेटाइल होती हैं, बहुत ही फास्ट मूव करती हैं। तो इस सिनेरियो में कॉमन मैन कैसे बच पाएगा आप बताइए, जो कि जिसको पता नहीं है हम एसएल कहाँ लगाएं, या जो लोग एसएल नहीं लगाते या जो हेज नहीं करते, बहुत दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो इसलिए इस ऐसे ऐसे मार्केट से थोड़ा दूर रहिए, क्योंकि देखिए मार्केट कभी भी रियलाइज़ नहीं करता। अभी सुबह से ऐसे छोटा छोटा कैंडल बना रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि आगे बड़ा कैंडल नहीं आएगा, कभी भी आ सकता है ये बड़ा कैंडल। ओके, मेरे एंट्री के बाद ही आ गया बिल्कुल, तो उसी टाइप से आ सकता है। फिर ये रिकवरी भी हो गया, डबल टॉप और डबल बॉटम बना के, बट फिर वही प्राइस आ गया। मतलब आपको बस जस्ट मैनिपुलेट करने की कोशिश हो की जा रही है, कहीं प्राइस जाने वाला नहीं है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे, और जस्ट मैनिपुलेट करने की कोशिश की जा रही है कि, और जो स्कॉल्पिंग कर रहा है बहुत छोटे छोटे स्कॉल्पिंग और छोटे छोटे एसएल के साथ, वो यहाँ ज़्यादा पैसा बना सकता है मेरे हिसाब से। बट अभी तो देखिए मैं मैं मेरा अगर आप राय लेना चाहेंगे तो मैं यही बोलूँगा कि ये जो मार्केट है अभी, it's not like a big big risk लेने के लायक नहीं है, और कैपिटल को रिड्यूस कर दीजिए थोड़ा, और जब नॉर्मल हो जाएगा तो आपको एक ट्रेंड दिखेगा। यूजुअली चॉपीनेस नहीं होनी चाहिए। कैसे आप समझ सकते हो कि मार्केट अभी नॉर्मल हो गया है? ई एम ए फिफ्टी डाल दीजिए, और पहला रूल है प्राइस कभी भी ई एम ए के पास चिपक के नहीं रहना चाहिए, ठीक है। मैंने आपको समझाया था कि जैसे कि अगर कुछ अलग मार्केट में दिखाऊं तो इधर आप देखिए ये ट्रेंडिंग है, मतलब सपोर्ट ले रहा है, ऊपर जा रहा है या फिर नीचे जा रहा है या ऊपर नीचे दोनों भी जा रहा है, बट ज़्यादा देर उसके पास चिपका रहेगा तो ये एक साइन है कि कंसोलिडेशन चल रहा है मार्केट में and you have to be careful, ठीक है। क्या साइंस है अभी देखिए, क्योंकि मार्केट यहाँ आया फिर ईएमए के पास फिर फ्लक्चुएट कर रहा है कब से, मतलब ठीक है, मतलब एक दो कैंडल ऊपर क्लोज हो रही है <clears throat> और एक दो कैंडल नीचे क्लोज हो रही है और फिर ऊपर जाके एक बुलिश कैंडल आ रही है, फिर वापस प्राइस वहाँ आ जा रहा है। अगर ऐसा है तो यहाँ से ट्रेंड चेंज हो जाना चाहिए ना। अगर आप समझते हो कि ई एम ए ब्रेक हो गया, चलो यहाँ सपोर्ट का काम कर रहा है, फिर प्राइस ऊपर गया, ठीक है, बट फिर जब ये नीचे आ रहा है ना तो ये इधर आप सोच रहे हो कि अब ट्रेंड चेंज हो गया है, चलो अब प्राइस तो ऊपर ही जाना है, फिर क्या होगा ना, ये ऐसा एसएल खाएगा आपका कि दोबारा मार्केट पे <laughs> पैसा लगाने के पहले सोचना पड़ेगा आपको। तो यही एक लॉजिक है कि प्राइस ईएमए से दूर भागना चाहिए। अगर करीब आके उसी रेंज में काम कर रहा है, जैसे ये रेंज बना दी है मैंने, तो it's kind of very dangerous situation, not for you, not for me, it's for all. कोई भी ऐसा नहीं है जो कि इन खतरों की चीज़ों को आसानी से उसको काट सकता है, नहीं, आसान, आसानी नहीं है इसमें, ठीक है। ये क्योंकि इसमें एक डर रहता है कि कभी भी कुछ भी ऐसी कैंडल कभी भी कुछ भी आ सकती है। आज क्या था कि मेरा जो लॉजिक था सिंपल एक ट्रेंड लाइन का था, और बहुत बड़ी गलती बताता हूँ लोग क्या करते हैं कि ये एक ट्रेंड लाइन है, देखिए ये पिछले आ, ये जो हाइज हैं उनको मैंने मिलाया हुआ है, ठीक है। तो मेरा एंट्री का लॉजिक एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक कर दी थी मैंने। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये यहाँ इस इसके हिसाब से यहाँ पे रिजेक्शन लेना चाहिए था प्राइस को, और प्राइस ने आ, लिया भी यहाँ पे भी, बट मैंने क्या सोचा कि प्राइस अब इतना दूरी चल के आ ही गया है तो अब थोड़ी सी दूरी बाकी है, चलो स्कॉल्पिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो उस स्कॉल्पिंग के चक्कर में ये इतना बड़ा कैंडल, ये एक ट्रैप था, क्योंकि सभी को ये लेवल एक्चुअली जो ट्रेंड लाइन का था बहुत सारे लोगों को पता होगा कि एक ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे तीन रिजेक्शन आया है तो हो सकता है इधर भी है। तो वो जो ये गैप देख रहे हो आप, ये वाला गैप, ठीक है, तो ये गैप इधर फिल नहीं हुआ। अगर कोई इधर एंट्री कर रहा है कि चलो थोड़ी सी दूरी है और प्राइस वहाँ पहुँच जाएगा, तो वो वो गलती कर रहा है, क्योंकि नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। और हमेशा अवॉइड करिए कि अगर प्राइस कभी बहुत करीब है, आपको लग रहा है कि वो तो टच करने जाएगा, तो इस कंडीशन में कभी भी ऐसी जगह एंट्री मत करिए, बहुत ही डेंजरस होता है। क्योंकि इसी का लोग फ़ायदा उठाते हैं कि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि चलो थोड़ी दूरी है एंट्री ले लेंगे, बट उनका ही नुकसान कराने के लिए इतनी बड़ी कैंडल आई। और अकॉर्डिंग टू लॉ प्राइस यहाँ टच करना है तो करेगा ही, तो वो बाद में आके उसने किया, ठीक है, अपना काम पूरा किया और उसके बाद से प्राइस गिर रहा है, बट आपको फंसा दिया, मतलब आपका लॉजिक सही था, आपका व्यू सही था, बट ट्रैप हो गए। सो ये इसीलिए हो रहा है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो समझ नहीं पड़ती मार्केट में, जिनको बिगीज लोग ट्रैप के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि ये वाला एग्जांपल बनाया, बताया था मैंने, थोड़ी सी डिस्टेंस थी, उसके लिए आप मत जाओ, ठीक है, अगर आपको और अच्छा मौका मिल रहा है, जैसे यहाँ पे यहाँ पे कोई सपोर्ट है तो आप जा सकते हो, बट आप सोच रहे हो हायर हाई बना रहा है और सोच रहे हो कि मैं इधर बीच में एंट्री करता हूँ, इस लाइन को तो टच करेगा ही करेगा, क्योंकि पीछे तीन रिजेक्शन है, तो ऐसा नहीं होता है और इस बात का काफ़ी ध्यान रखिएगा। तो that's all, thanks for watching.